Hello 12th class students, how are you? Today we will discuss about unit number 3 electrochemistry and our next topic is EMF and potential difference of the cell. चलिए इसको डिस्कस करते हैं हम आज। आपका स्वागत है मेरे चैनल यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है J S Sharma chemistry and जिसने सब्सक्राइब इसको नहीं किया है प्लीज़ वो इसको सब्सक्राइब भी कर दे और शेयर भी करें वीडियो को। तो चलिए देखिए आज का टॉपिक बड़ा इजी बनाऊंगा आपके लिए मैं। क्या है ELECTRODE POTENTIAL, क्या होता है? सबसे पहली बात मेरे पास ELECTRODE POTENTIAL is denoted by capital E and there may be of two type of ELECTRODE POTENTIAL. The first one is oxidation ELECTRODE POTENTIAL and second one is reduction ELECTRODE POTENTIAL. तो समझे ELECTRODE POTENTIAL वैसे होता क्या है। जैसे मेरे पास बच्चों कोई रोड है, ये it is a simple metallic rod, कोई भी मेटालिक रोड मेरे पास है, अगर मैं क्या करता हूँ उसको किसी इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन में डुबोता हूँ, I dipped this rod in electrolytic solution. अब इस इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन में कोई आयन होंगे इसमें किसी भी प्रकार के, तो क्या करेगी रोड, अगर रोड की कैपेसिटी ऑक्सीडाइज होने की है, अगर रोड के अंदर मेटल है तो वो ऑक्सीडाइज होने की कैपेसिटी रखती है, तो इसका मतलब क्या होगा, अब ये क्या करेगी, अपने इलेक्ट्रॉन लॉस करेगी। क्या करेगी, अपने इलेक्ट्रॉन लॉस करेगी। इलेक्ट्रॉन लॉस करने की प्रक्रिया ही क्या होती है बच्चों, ये उसको बोलते हैं ऑक्सीडेशन। तो क्या होगा इसका, जो हमारे पास एक रिएक्शन है ये होती है ऑक्सीडेशन में कि कोई एम मेटल मेरे पास है, एम मेटल क्या करेगी, एन इलेक्ट्रॉन लॉस करेगी, उसने एन इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिए, तो क्या है इस सॉल्यूशन में कैसा चार्ज आ जाएगा, सारा का सारा एम एन पॉजिटिव। क्योंकि क्या हुआ बच्चों यहाँ पे देखो, इसने अपने एम एन इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिए और वो इलेक्ट्रॉन कहाँ घूम रहे हैं, अब इसने इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिए, रोड के पास क्या जाएगा, देखो रोड क्या है हमारी मेटल की, और मेटल का क्या हो गया ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन हो गया तो इलेक्ट्रॉन यहाँ इसके साथ क्या हो जाएंगे, इसके अंदर इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज़्यादा हो जाएगी और इसके बाहर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा हो जाएगा रोड के। और देखो अंदर नेगेटिव चार्ज है बच्चों, देखो मैं बताता हूँ सिंपली आपको, ये रोड है, यहाँ इसके अंदर तो क्या है नेगेटिव चार्ज, और इसके बाहर कैसा चार्ज क्रिएट हुआ पॉजिटिव। इस, इस तरह से चार्ज के अंदर क्या हो गया डिफ्रेंसिएशन हो गया ना, क्योंकि अंदर का चार्ज अपोजिट है और बाहर का चार्ज अपोजिट है, इसी को बोलते हैं पोटेंशियल जनरेट हो गया बच्चों इसके अंदर। और ये एक इलेक्ट्रोड है इसलिए इसको बोला जाता है ELECTRODE POTENTIAL। क्या बताया मैंने, समझे आप इस चीज़ को। इसके अंदर नेगेटिव चार्ज क्रिएट हो गया, बाहर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा हो गया, तो होगा क्या सिचुएशन है, क्या आएगी, अब ये रोड हमारी है ऑक्सीडेशन होने वाली, इस रोड पे क्या होगा बच्चे ऑक्सीडेशन होगा, तो यहाँ पे चार्ज बढ़ गया ना, इलेक्ट्रॉन इसके अंदर बढ़ गए, ठीक है। इस प्रक्रिया को बोलेंगे हम ऑक्सीडेशन ELECTRODE POTENTIAL, क्योंकि ऑक्सीडेशन हुआ है यहाँ पे। The potential difference between the electrode and its ion, ऐसा पोटेंशियल जिसके अंदर इलेक्ट्रोड, ये रोड है जो, ये मेटल है जो, और इसके आयन के बीच में क्या है, जो डेवलप होता है, जो पोटेंशियल डेवलप होता है उसको बोलते हैं बच्चों ELECTRODE POTENTIAL। जब ये इक्विलिब्रियम में हो, मतलब ये प्रक्रिया अब रुक गई, आगे नहीं हो सकती, इज कॉल्ड। अब ऑक्सीडेशन, अगर इसकी कैपेसिटी ऑक्सीडाइज होने की है इस रोड की, तो उसको मैं बोलूँगा बच्चों ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। चलिए अदर केस देखते हैं। अब ऐसा पोटेंशियल देखो, यहाँ पे रोड मेरे पास दूसरे टाइप की है, ठीक है, ये रोड है। अब इस रोड की प्रॉपर्टी रिड्यूस होने की है बच्चों, तो इस रोड पे क्या होगा अब की बारी reduction, N electron, M N electron क्या होंगे इसके अंदर गेन होंगे, गेन होंगे तो मेटल हमारी बन जाएगी। और इस प्रकार से हमारे पास क्या होगा, जब इलेक्ट्रॉन गेन होंगे तो बाहर कैसा चार्ज सेपरेट हो जाएगा बच्चों, नेगेटिव, और अंदर कैसा चार्ज सेपरेट हो जाएगा इसके अंदर, अंदर कैसा चार्ज क्रिएट हो जाएगा, पॉजिटिव। तो एक सेपरेशन हो गया ना चार्ज का, चार्ज का डिफरेंशिएशन हो गया, अंदर पॉजिटिव है बाहर नेगेटिव है सॉल्यूशन में। इसका मतलब मेटल का चार्ज, यहाँ पे मेटल का चार्ज घट गया। जब मेटल का चार्ज हमारा घटेगा तो उसको बोलेंगे हम रिडक्शन, है ना। ये बताया था ना मैंने आपको पहले भी। मेरे पास एम मेटल है कोई और एम से क्या बन गया, एम एन पॉजिटिव। इसका मतलब इस मेटल का चार्ज बढ़ा है, जो ऊपर वाले केस में था नेगेटिव चार्ज, है ना। लेकिन मैंने क्या बताया कि मेरे पास क्या है, कोई मेटल एम टू प्लस है और इससे एम बन गया तो उसका चार्ज घट गया, तो यहाँ पे देखो घट गया चार्ज, तो इसका मतलब क्या है, ये रिडक्शन हुआ है। यहाँ पर रिडक्शन की डेफिनेशन क्या हो जाएगी, the potential difference between the electrode metal, electrode किसका है, मेटल का, एंड इट्स आयन, आयन क्या बनेंगे इलेक्ट्रोलाइट में, under equilibrium is called the reduction potential. दोनों समझ गए होंगे आप इजीली। अब कौन कौन से फैक्टर हैं बच्चों जो इनको अफेक्ट करते हैं, what are the factor which are affecting the electrode potential. एक तो नेचर ऑफ मेटल, भाई मेटल की नेचर कैसी है, इसके आयन की नेचर कैसी है, जैसी मेटल की नेचर होगी उसी तरह से वो उतने ही आयन उस सॉल्यूशन में देगा या लेगा, है ना। दूसरा कंसंट्रेशन ऑफ आयंस, कंसंट्रेशन कितनी है आयन की, ठीक है, उस बेस पे हम देखेंगे। अगर गैस की बात है तो पार्शियल प्रेशर, क्योंकि गैस के केस में पार्शियल प्रेशर होता है। फिर हम देखेंगे टेम्परेचर का फैक्ट क्या पड़ता है इसके ऊपर, ठीक है, ये तीन फैक्टर हैं बच्चों। चलिए स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL की बात मैं करूंगा। ELECTRODE POTENTIAL तो आप समझ चुके हैं। अब कुछ कंडीशन ऐसी होती हैं जहाँ पर वैल्यू स्टैंडर्ड हो जाती है हमारी, तो क्या होता है standard ELECTRODE POTENTIAL। Firstly you will need to know about the symbol of ELECTRODE POTENTIAL का सिंबल क्या था बच्चों, ई था, कैपिटल ई। बट अब स्टैंडर्ड अगर जुड़ गया तो इसको ई नोट से डिनोट करेंगे। इस चैप्टर में जहाँ स्टैंडर्ड की बात आएगी बच्चों वहाँ पर ई नोट लगाऊंगा मैं, ये नोट होता है, ये इसको ई नोट बोलते हैं हम, ठीक है। तो बताओ स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL यहाँ पर ई नोट हो गया। तो ELECTRODE POTENTIAL under the following condition called standard potential. अगर मेरी कंसंट्रेशन कितनी है, वन मोलर कंसंट्रेशन है आयनों की, और प्रेशर ऑफ गैस वन एटमॉस्फेरिक या वन बार है, और टेम्परेचर मेरा ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस, यानी इसको केल्विन में बदलो टू नाइन्टी एट केल्विन टेम्परेचर है। तो ऐसे सिचुएशन पे अगर मैं कोई ELECTRODE POTENTIAL रखूँगा अपने पास, क्या बताया, ऐसी कंडीशंस का अगर मेरे पास कोई भी ELECTRODE POTENTIAL होगा तो that is called standard ELECTRODE POTENTIAL। इसको क्या बोलोगे, स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL।
तो आपको क्लियर हुआ ना what is standard electrode potential. Electrode potential under the following condition, यानी ऐसा ELECTRODE POTENTIAL जब हमारी कंसंट्रेशन 1 मोलर होती है और हमारा प्रेशर 1 बार या 1 एटमॉस्फेरिक होता है और टेम्परेचर 298 केल्विन होता है, तो ऐसी सिचुएशन पे हम क्या बोलते हैं इसको, स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL। और इन स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL की वैल्यू बुक में दी गई है भाई, सारी की सारी वैल्यू आपको मिलेंगी, फिक्स वैल्यू होती हैं, इसलिए हम इनको जानते हैं पहले से ही। अब देखो ऑक्सीडेशन POTENTIAL को समझो क्या होता है। मैंने अभी बताया था आपको कि एम मेरे पास कोई मेटल है, उसके इलेक्ट्रॉन लॉस करते हैं कितने, M N plus, N electron loss कर गई, तो मैं इसको बच्चों ऐसे लिख सकता हूँ भाई, E of M plus, M से लेके M plus, M N plus, यानी एम से क्या बन गया एम एन प्लस, चार्ज कुछ बढ़ा है ना, चार्ज में कुछ इंक्रीमेंट हुई है तो ऑक्सीडेशन POTENTIAL होता है। और रिडक्शन POTENTIAL क्या हो, देखो स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL क्या हो जाएगा बच्चों, बेसिक टर्म है बिल्कुल, यहाँ पे बस ई नोट लगा दो इसकी जगह पे, बाकी सारा सेम। स्टैंडर्ड की बात करें तो यहाँ E naught M, M, M of M N plus, ठीक है। अब देखो रिडक्शन POTENTIAL क्या होता है, बड़ा ईजी है, जब रिडक्शन होगा तो क्या होगा, चार्ज पहले ज़्यादा था फिर कम हो जाएगा, यानी ऑक्सीडेशन नंबर घटेगा, तो E of M N plus से एम एन बन जाएगा, रिडक्शन POTENTIAL होगा। तो यहाँ पे अगर ये स्टैंडर्ड वैल्यू है तो ई नोट लग जाएगा बस, है ना। जब वैल्यू ज़्यादा से कम हो, चार्ज मेरा पॉजिटिव से जीरो चला गया, सपोज करो प्लस टू से, तो रिडक्शन POTENTIAL है। अगर मेरा चार्ज जीरो से प्लस टू चला गया तो ऑक्सीडेशन POTENTIAL है। समझ गए ना इस चीज़ को? यस। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, देखो कि जेड एन जिंक का ऑक्सीडेशन हुआ, दो इलेक्ट्रॉन इसने लॉस कर दिए, तो मैं क्या लिखूंगा, E naught of Z N, क्या लिख दिया मैंने, E naught of Z N से जेड एन टू प्लस बन गया, मतलब ऑक्सीडेशन POTENTIAL है ये। और ई नोट लगा हुआ तो स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन POTENTIAL कैसा है बच्चों, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन POTENTIAL। दूसरे केस में देखें, जेड एन टू प्लस से टू इलेक्ट्रॉन जुड़ गया तो जेड एन बन गया, सेम चीज़ है हमारे पास, तो मैं क्या लिखूंगा इसको भी, E naught of Z N two plus से जेड एन बन गया। अब देखो ध्यान दो, यहाँ पे क्या था, जीरो से लेके प्लस टू, यानी ऑक्सीडेशन POTENTIAL था, इजीली बताया जा सकता है। लेकिन नीचे वाले केस में क्या है, यहाँ पर देख लें एक बार, यहाँ पर क्या है, E naught of Z N two plus से जेड एन, यानी टू से लेके जीरो चार चला गया, इसका मतलब वैल्यू कम हुई, तो ये वैल्यू जो है एक्चुअल में स्टैंडर्ड रिडक्शन POTENTIAL है। ये, ये बहुत काम आने वाली चीज़ें हैं। इस चैप्टर में जो जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं सारे इन्हीं टॉपिक्स पे डिपेंडेंट हैं जो आज मैं करवा रहा हूँ आपको, इसलिए आप इस टॉपिक को बड़ा ध्यान से सीखें, क्योंकि जितने भी numericals इसमें आएंगे आगे, एक नर्नस्ट इक्वेशन आएगी हमारी, बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, 100% एग्जाम में पूछी जाती है, तो वो तभी समझ पाओगे जब आज का टॉपिक क्लियर होगा। बेसिक मान लो उस टॉपिक का ये बिल्कुल ठीक है। तो आप क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, we can say that standard ELECTRODE POTENTIAL is standard ELECTRODE POTENTIAL और reduction POTENTIAL that is minus of oxidation POTENTIAL, यानी स्टैंडर्ड रिडक्शन POTENTIAL को मैं क्या, क्या लिख सकता हूँ, minus of standard oxidation POTENTIAL, minus लगा के लिख सकता हूँ भाई, ठीक है ना, क्योंकि दोनों में क्या डिफरेंस था देखो मैंने समझाया आपको अच्छी तरह से।
ये वैल्यू दोनों की क्या थी, जिंक की थी, ये जिंक की ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है या जिंक की रिडक्शन पोटेंशियल, दोनों में किसका सेपरेशन है। अगर मैं बोलूँ ये मेरा स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है तो इसका और इसका रिलेशन क्या है, ये is equal to minus of S R P, यानी standard oxidation potential is equal to minus of standard reduction potential. ये चीज़ मैंने समझा दी ना आपको यहाँ पे, और यहाँ पे लिख के दिखा दी, ये देखो क्लियर हो गया होगा बिल्कुल टॉपिक आपको। EMF of cell क्या होता है, अगला टॉपिक भाई आज का, EMF of cell. EMF की फुल फॉर्म याद रखो पहले तो, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ये EMF की फुल फॉर्म होती है बच्चों। तो EMF क्या है, it is the difference between electrode of the cell. Cell के इलेक्ट्रोडों के बीच में क्या डिफरेंस है, मेरे पास ये एनोड है, ये कैथोड है, ठीक है, इन दोनों के बीच में कितना डिफरेंस है, इलेक्ट्रोड के सेल के बीच में जो डिफरेंस है ना, उसी को हम क्या बोलते हैं, EMF बोलते हैं, ठीक है। क्लियर है ना आपको ये चीज़। जैसे अपने पास क्या है, ये मैंने एक सेल मान लिया जो एनोड है, ये मैंने कैथोड मान लिया, दोनों एक सर्किट से जुड़े हुए हैं। इस एनोड का क्या होगा ऑक्सीडेशन, कैथोड का क्या होगा रिडक्शन, ठीक है। तो मैं क्या बताऊं, अगर मैंने मान लिया इसकी वैल्यू क्या है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है ना ये, आप अब बार बार नहीं बताऊंगा मैं, ई ऑफ एम से लेके एम एन प्लस, ये oxidation potential minus zero point two volt है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दूसरी साइड में रिडक्शन पोटेंशियल क्या हो जाएगा, रिडक्शन पोटेंशियल कितना हो जाएगा, ये मान लिया हमने वन पॉइंट एट वोल्ट है, तो EMF इस सेल का क्या होगा टू वोल्ट। कैसे पता लगा, फार्मूला बनाते हैं चलो। ई नॉट, अगर EMF निकालना है तो E oxidation potential of anode और E reduction potential of cathode, यानी electrode potential, electrode oxidation potential, electrode reduction potential, दोनों को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। अब आपको पता है बच्चों क्या मैं क्या लिख सकता हूं इसको बताओ, minus E reduction potential of anode plus E reduction potential of cathode, या फिर क्या लिख दें इसको बताओ, E of reduction potential of cathode minus E of reduction potential of anode, formula बन गया। याद रखो ई ऑफ सेल यानी EMF of the cell is equal to E of electrode potential of cathode, reduction potential, electrode potential of anode. एक चीज़ याद रखो, ये दोनों की दोनों वैल्यू है ना, ये कैथोड की है, ये एनोड की है, होनी चाहिए रिडक्शन पोटेंशियल भाई, तब काम चलेगा। या बुक में देखोगे तो आप ऐसे मिलेगा, ये मेरा फार्मूला सबसे इंपॉर्टेंट मैंने बनाया आपके लिए, लेकिन बुक में देखोगे तो ये मिलेगा E of cell is equal to E right E mine और ई ऑफ, यहाँ पे ई राइट लिख लो या ई ऑफ लेफ्ट लिख लो। तो राइट में आप जानते हो कैथोड ही तो होता था, लेफ्ट में हमारा एनोड होता था, तो यहाँ पे एनोड लिख लेना भैया, शायद गलती होगी इसमें, एनोड लिखोगे यहाँ पे, या फिर इसमें एनोड की जगह पे देखो यहाँ पे क्या लिखोगे आप, राइट लेफ्ट लिख लो, राइट लेफ्ट का कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
क्लियर है? अब देखिएगा एक न्यूमेरिकल है जो आपको बिल्कुल अच्छे से समझा जाएगा इसमें कि स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL निकाल लो, ई नोट निकाल लो भाई। यदि ये कंडीशन दी गई है आपको, ये सेल दिया गया, सेल रिप्रेजेंट किया गया है, तो आप सेल को रिप्रेजेंट, रिप्रेजेंटेशन को देख के सेल की रिएक्शन भी लिख सकते हो क्या नहीं लिख सकते हो? यस लिख सकते हैं हम इसको इजीली। तो बताओ क्या दिया गया, E naught of N I two plus N I, reduction potential है ये, क्योंकि वैल्यू ज़्यादा से कम हो गई ना। यहाँ पे देखो E naught of A G plus से ए जी, ये भी क्या है, रिडक्शन पोटेंशियल है, चलो ठीक हो गया, ये भी रिडक्शन पोटेंशियल, ये भी रिडक्शन पोटेंशियल, तो ई नोट ऑफ सेल क्या हो जाएगा, E naught of reduction of potential of cathode minus E naught of reduction potential of anode, या इसको राइट लिख लो या इसको लेफ्ट लिख लो, एक ही बात है। तो बताओ कितनी वैल्यू थी, रिडक्शन पोटेंशियल कैथोड का कितना था, ये दे रखा, कैथोड का कितना है बताओ। देखो कोई भी सेल हो जब यहाँ पे क्या है, मैंने बताया था आपको एक तरीका, लोन एल ओ ए एन याद हो तो, लेफ्ट ऑक्सीडेशन एनोड नेगेटिव, मतलब लेफ्ट में क्या होगा, हमेशा ऑक्सीडेशन होगा, तो ये मेरा लेफ्ट है तो लेफ्ट में यहाँ ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है और राइट में मेरा क्या है यहाँ पे रिडक्शन पोटेंशियल है, तो इसको वैल्यू को यहाँ रखूँगा मैं जीरो पॉइंट एट जीरो है ना, यह आ जाएगा मेरा माइनस माइनस क्या हो जाएगा, फार्मूले में पुट करेंगे तो plus one point zero five volt आ गया मेरा आंसर। सेकंड क्वेश्चन देखो बच्चों, find the standard electrode potential of the Daniell cell if ये वैल्यू आपको दी गई है। अब इसमें भी यही सिचुएशन है, ये क्या है, ये मेरा लेफ्ट साइड है, तो ये लेफ्ट साइड में क्या होगा ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, और राइट साइड में क्या होगा रिडक्शन पोटेंशियल। तो ई नोट ऑफ यानी E naught of cathode reduction potential, E naught of anode reduction potential, क्या दोनों रिडक्शन पोटेंशियल हैं ये, एक बार चेक करो। इसकी वैल्यू भी कम हो रखी है टू, टू से जीरो, इसकी वैल्यू भी कम हो रखी है टू से जीरो, यस दोनों रिडक्शन पोटेंशियल है, वैल्यू पुट करो, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे बीच में। तो आप जानते हो ना डैनियल सेल का रिडक्शन ये EMF हमेशा वन पॉइंट वन जीरो होता है, ये ऑप्शन टाइप भी आ सकता है पेपर में एमसीक्यू। तो क्या याद रखोगे, डैनियल सेल का जो मेरे पास रिडक्शन पोटेंशियल है वो कितना होता है वन पॉइंट वन जीरो वोल्ट, ठीक है, या फिर वन पॉइंट वन भी बोल सकते हो भाई, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, एक क्वेश्चन और है आपके लिए, स्टैंडर्ड ELECTRODE POTENTIAL निकालो, ये रिएक्शन है तो इसमें क्या सिचुएशन है, ये देखो क्या वैल्यू है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल अब की बार ये, क्योंकि जीरो से प्लस टू चार्ज हो गया तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है यहाँ पे, जबकि ये भी क्या है, हाँ ये भी क्या है, ये भी ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है, तो गड़बड़ हो गई ना। अब तो क्या करेंगे, दोनों को रिडक्शन पोटेंशियल में चेंज कर लेंगे। कैसे चेंज करोगे, बड़ा ईजी है। अगर मेरा जेड एन से जेड एन टू प्लस कितना था, प्लस का जीरो पॉइंट सेवन सिक्स था, तो जेड एन टू प्लस से जेड एन कितना हो जाएगा, माइनस लगा दूँ आगे बस मैं दोनों के, तो बताओ वैल्यू कितनी आ जाएंगी, दोनों की वैल्यू मेरी चेंज करूँगा मतलब माइनस की आ जाएंगी ये प्लस की वैल्यू। अब यहाँ अप्लाई कर दो, रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा वाले में से कम वाला घटा दो, आंसर आ जाएगा अपना जीरो पॉइंट सिक्स थ्री वोल्ट, ठीक है। क्लियर हुआ या नहीं हुआ बताओ।
हो गया होगा। अगला टॉपिक है feasibility, spontaneity of cell reaction and Gibbs free energy. अब कई बार गिब्स फ्री एनर्जी वाला न्यूमेरिकल भी यहाँ पे आ जाता है पेपर में, इसलिए डेल्टा जी क्या होता है, change in Gibbs free energy. और ये किसके इक्वल होता था बच्चों, useful work done by the system minus लगा देते थे आगे। यूजफुल वर्क जो आया है माइन, वो यूजफुल वर्क तो पॉजिटिव में होगा जो भी यूजफुल वर्क आएगा, लेकिन डेल्टा जी की वैल्यू जब जीरो से कम होगी ना, डेल्टा जी की वैल्यू जीरो से कम होगी तभी मेरी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी, स्पॉन्टेनियस होगी भाई। स्पॉन्टेनियस मतलब आगे चलने वाली रिएक्शन, अपने आप होने वाली रिएक्शन। तो बताओ क्या लिख सकता हूँ मैं इसको यहाँ पे, delta G is equal to minus electrical work done by the cell. यहाँ पे तो सेल की बात चली हुई है, सारे इलेक्ट्रिकल वर्क क्या होते हैं, यूजफुल होते हैं, माइनस आगे लगा देंगे तो नेगेटिव वैल्यू आएगी, है ना। समझो देखो डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या होता है, Q into delta V, Q charge है, डेल्टा वी पोटेंशियल डिफरेंस है, तो वर्क हमारा इसी तरह से तो होता है ना, ठीक है। तो बताओ जैसे दो ELECTRODE है मेरे पास, एक एनोड एक कैथोड, उनके बीच में क्या है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहे हैं इस रोड से इस रोड की तरफ, एनोड से कैथोड। कितने इलेक्ट्रॉन मान लिए मैंने, एन मोल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहे हैं एनोड से कैथोड में। तो बताओ क्या निकालूंगा मैं, चार्ज कितना आ जाएगा, charge on one electron into number of electron. Charge one electron पे कितना होता है सभी जानते हैं, one point six into ten S to power minus nineteen coulomb. और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हैं, एन मोल, तो एन इंटू एन मोल का मतलब six point zero two three ten S to power twenty three. तो यहाँ पे आप निकाल लोगे, इनकी मल्टीप्लाई करोगे तो ये वैल्यू आएगी N into ninety six thousand five hundred. ये वैल्यू फिक्स लिख दी भाई मैंने, वैसे थोड़ी बहुत कम आती है बट ये न्यूमेरिकल में हम यही यूज़ करते हैं तो यही याद कर लें। तो बताओ एफ की वैल्यू, एफ यहाँ पे क्या है, एक फेराड में कितने कुलाम, नाइन यानी छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलाम, ठीक है। तो charge on one mole of electron हमारा कितना हो गया, वन फेराड, दैट इज छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलाम के इक्वल है। तो डेल्टा वी हमारा यहाँ पे ई ऑफ सेल है, डेल्टा जी क्या आ जाएगा, क्यू इंटू डेल्टा वी क्या आ जाएगा, इसमें पुट करूँगा तो मैं delta G is equal to value put कर दो बच्चों, इसमें क्या आ जाएगी, डेल्टा जी की value minus N F E cell, क्या आ जाएगी, एन एफ ई सेल। ये मैंने बता ही दिया आपको कि delta G less than zero है तो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन, और E naught of cell greater than zero है तो भी स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हमारी होगी। तो ये फार्मूला याद रखो आप, बेसिकली ये आएगा हमारा, ठीक है। जैसे एक न्यूमेरिकल देख लेते हैं, find the electrode, find the standard free energy change and predict the feasibility of the cell. क्या रिएक्शन फिजिबल होगी सेल में, तो ये रिएक्शन आपको दे रखी है, ये ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की ELECTRODE स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है सेल का, ये क्या है, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है या रिडक्शन है, ये भी रिडक्शन पोटेंशियल है और ये भी रिडक्शन है, क्योंकि दोनों की वैल्यू ज़्यादा से कम हुई है। तो लगा दो formula, delta G naught is equal to minus N F E naught cell, ठीक है। ई नॉट सेल का निकालना पड़ेगा, हमने अभी सीखा निकालना। कैथोड का रिडक्शन पोटेंशियल माइनस एनोड का रिडक्शन पोटेंशियल, या ज़्यादा रिडक्शन पोटेंशियल में से कम रिडक्शन पोटेंशियल घटाओगे। अब ये डैनियल सेल है तो वैल्यू वन पॉइंट वन जीरो अभी निकाली थी हमने, है ना। तो यहाँ पुट कर देंगे minus N, minus N into F की वैल्यू छियानवे हज़ार पाँच सौ और ई की वैल्यू, ई नॉट की वैल्यू आ गई इतनी, तो एन की वैल्यू कहाँ से निकाल लें, एन की वैल्यू निकालना बड़ा ईजी है भाई।
कैसे निकालोगे एन की वैल्यू? देखो एक बार, जो हम यहाँ पे एन की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है, क्या निकालेंगे, एन की वैल्यू, तो वो किस तरह से आएगी देखना एक बार। ये वैल्यू हमारी आएगी बच्चों किस सिचुएशन पे आएगी, जैसे मेरे पास एक रिएक्शन है, जिंक का ऑक्सीडेशन हुआ तो दो इलेक्ट्रॉन लॉस हुए, कॉपर का रिडक्शन हुआ तो दो इलेक्ट्रॉन गेन हुए, दोनों को ना जोड़ोगे तो जितने इलेक्ट्रॉन अगर सेम हो गए ना दोनों हाफ सेल की रिएक्शन में, तो ही तो इलेक्ट्रॉन कटते हैं ना जब सेम हो जाए, है ना। तो जो सेम इलेक्ट्रॉन हुए हैं ना, जो कैंसिल होते हैं इलेक्ट्रॉन, वही एन होता है बच्चों। तो यहाँ एन कितना हो गया, टू, तो यहाँ पे टू रख दो, आंसर आ जाएगा, माइनस में आएगा ना, इसका मतलब delta G naught is minus, that is cell reaction is feasible spontaneous. गुना कर लो, इसका आंसर आपको मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक है। आज का फाइनल टॉपिक हमारा है ELECTRODE POTENTIAL DIFFERENCE और EMF के बीच में डिफरेंस बताने। ये टॉपिक हम पढ़ चुके हैं, तो इन दोनों में डिफरेंशिएट कर दो भाई। क्या चीज़ है देखो, differentiate between ELECTRODE POTENTIAL of two electrode is called the potential difference. दो इलेक्ट्रोड के बीच में जो पोटेंशियल का डिफरेंस उसको पोटेंशियल डिफरेंस बोलते हैं। Potential difference between two electrode of the cell when no current, जब करंट फ्लो करता है तो पोटेंशियल डिफरेंस, करंट फ्लो नहीं करता, बाजार से खरीदते हो तो डायरेक्ट वैल्यू आपको पता लगेगी, इतनी वैल्यू है इसकी, उसको बोलोगे आप EMF। It is less than the maximum voltage obtainable from the cell. Cell की जो मैक्सिमम वोल्टेज है उससे हमेशा कम होता है ELECTRODE POTENTIAL। ये क्या है, it is the maximum voltage, यही तो मैक्सिमम वोल्टेज है जो प्राप्त होती है हमें, ठीक है। अगला point number three, it can be measured by volt meter से इसको निकाला जा सकता है इजिली, जबकि इसको पोटेंशियोमेट्रिक मेथड से निकाला जाता है, डिफिकल्ट मेथड होते हैं। It is not responsible for flow of steady current, इसके कारण कोई करंट का रिस्पॉन्सिबल नहीं होता सेल के अंदर, जबकि ये क्या है, स्टीडी करंट फ्लो करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो देखो आज का लेक्चर हमारा इतना ही था बच्चों, बाकी करते हैं हम कल वाले लेक्चर में। Thank you, have a nice day.